हेलो नमस्कार। तो कल था TATA IPL 2024 का सातवां मुकाबला, जिसमें कि चेन्नई के चेपॉक के मैदान में सीएसके ने भाई साहब एक होता है हराना और एक होता है भाई बुरी तरह से मार मार के मार मार के मतलब भूत बना के हराना। ये जो हार मिली है ना जीटी को, ये हार नहीं है, ये नेक्स्ट लेवल का ह्यूमिलिएशन है। मैं तो कहना चाहूँगा भाई साहब कि जीटी वाले जो हैं उन्हें चिट्ठी पत्थर लिखना चाहिए, वो यूनाइटेड नेशंस को, जर्मनी को, कनाडा को, क्योंकि ये जो मुल्क है वो हमारे देश में कुछ भी होता है ना तो पट्ट से नाक घुसेड़ देते हैं। कंजूर अरेस्ट होता है तो जर्मनी और यूनाइटेड नेशंस को बड़ी तकलीफ होती है। तो मैं समझ रहा हूँ कि यूनाइटेड नेशंस, जर्मनी, ये टिकैत फिकैत जितने भी लोग हैं, इन सबको प्रोटेस्ट करना चाहिए। भैया बहुत गलत हुआ है जीटी वालों के साथ, ऐसे कौन हराता है भाई बुरी तरह से। RachinRavindra कहें, shivamdube कहें, और बाद में बॉलर्स ने मतलब कचूमर बना दिया है जीटी वालों का। हमें लग रहा था कि क्रिकेट के दो मास्टरमाइंड्स नेहरा जी और माही, इन दोनों के बीच में ज़बरदस्त टक्कर देखने को मिलेगी, किसकी टैक्टिक किसकी स्ट्रेटजी काम करेगी, लेकिन नहीं, लगन नहीं। यह जो मुकाबला था ये डेड रबर से भी बड़ी वाले डेड बन के रह गया, कोई टक्कर ही नहीं थी भाई साहब।
मजा नहीं आ रहा है।
एनीवेज, ये मजाक मस्ती वाले तेवर को छोड़ करके जरा सीरियस मोड में आ जाते हैं। तो कल के जब मैच शुरू होता है तो टॉस जीतता है शुभमन गिल। अच्छा, टॉस के पहले थोड़ी पिच की हम चर्चा कर लेते हैं। आपने जो पिछला मैच देखा था इसी ग्राउंड पर सीएसके आरसीबी का, तभी पिच रिपोर्ट में क्लेम किया गया था कि भैया पिच जो है वो स्पिनर्स के लिए काफ़ी अच्छी है, spinners will come into the game. But आपने देखा कि ना तीक्षणा को विकेट मिला, ना जड्डू को विकेट मिला, उधर से करण शर्मा को एक विकेट ज़रूर मिल गया था। वैसे ही आपने कल फिर देखा मैथ्यू हेडन आते हैं पिच रिपोर्ट लेकर के, कहते हैं विकेट काफ़ी अच्छा है, spinners will join the party. But पूरा मैच अगर आप देखें तो स्पिनर्स को सिर्फ तीन विकेट मिले हैं। पहली इनिंग में राशिद ने दो और चेन्नई का जो खिलाड़ी है साई किशोर, उसको एक विकेट मिला। हालांकि साई किशोर को और राशिद को जो दो विकेट्स मिले हैं, इनमें बैट्समैन की गलती ज़्यादा थी, स्टंपिंग वगैरह के चक्कर में ये आउट हुए हैं। वहीं सेकेंड इनिंग में स्पिनर्स को विकेट ही नहीं मिले। आप देखें जड्डू का विकेट कॉलम पिछले मैच में भी खाली, इस मैच में भी खाली, वो भी सो कॉल्ड ऐसी पिच के ऊपर जिसके बारे में क्लेम किया जाता है कि ये स्पिनर्स के लिए काफ़ी फ्रेंडली होगी ये सरफेस। एक चीज़ और आप देखें कि जो पिछला मैच था उसमें सेकेंड इनिंग वालों को अच्छा बेनिफिट मिला था, बॉल अच्छे से आ रही थी, इजीली स्कोर चेस कर लिया था। लेकिन कल फर्स्ट इनिंग में विकेट काफ़ी अच्छा था बैटिंग के लिए, और सेकंड इनिंग में स्ट्रोक मेकिंग तो छोड़ो साला टुक टुक करना भी बहुत मुश्किल हो रहा था, वो भी तब जबकि गुजरात के पास गुल्लू द वंडर बॉय है। हालांकि गुल्लू द वंडर बॉय ने कल फिर साबित कर दिया कि वो अहमदाबाद का जो पिच है उसी पर अच्छे रन बना सकते हैं।
गजब बेइज्जती है।
तो इस साल उम्मीद की जा रही थी कि गुल्लू बॉय जो है वो अच्छा परफॉर्म करेगा, लेकिन नहीं भाई साहब, अगर आप चेन्नई के अगेंस्ट खेल रहे हैं चेन्नई के मैदान में तो आपको बहुत सारी प्रिपरेशन करके आना चाहिए। वैसे सीएसके से पहले सारी प्रिपरेशन जियो सिनेमा और स्टार स्पोर्ट्स और इन सब ने कर रखी है कि थाला धोनी थाला धोनी को हर चीज़ का क्रेडिट दिया जाए। इवन मुझे तो लग रहा है कि जियो सिनेमा वाले अभी भी ये मान करके चल रहे हैं, शायद उन्हें अंदर खाने में पता हो कि चेन्नई का जो कप्तान है वो ऋतुराज सिर्फ नाम का कप्तान है, असली कप्तान तो धोनी बाबू ही हैं, थाला धोनी। थाला धोनी ने कैच कर लिया, जंप मार के काफ़ी बढ़िया कैच करा है, लेकिन जिस तरह से ओवर हाइप कर रहे हैं उस कैच को, तो शिवम दुबे और RachinRavindra वो सोच रहे होंगे कि हम क्या करें वे, हैं भजिए तले क्या, रन बनाए हमने, विकेट लिए बॉलर्स ने, लेकिन हाइप किसको किया जा रहा है, थाला धोनी के कैच को। इवन अगर आपने जियो सिनेमा का मैच का थंबनेल देखा होगा तो उसमें भी ये लोग शुभमन गिल को तो खड़ा कर रहे हैं जीटी के कैप्टन के तौर पर, बट सीएसके का कैप्टन उन्होंने अभी भी धोनी को ही बना रखा है। और आपने ग्राउंड में भी देखा होगा, आई थिंक जब जीटी की इनिंग शुरू हुई थी, एक छक्का मारा था जो गुल्लू बॉय ने, उसके बाद बॉल चेंज की जा रही थी, तो बॉल चेंज करने के लिए जो भी डिस्कशन वगैरह हो रहे थे वहां पर धोनी ही एम्पायर से बहसबाजी वगैरह करते दिख रहे थे। तो एक चीज़ तो एस्टैब्लिश हो गई है कि जीटी में और सीएसके में और एमआई, इन तीनों टीमों में कैप्टन बदले हैं। जहां पर एमआई में रोहित शर्मा की कोई इज्जत नहीं है, हार्दिक पांड्या, छपरी पंड्या रोहित शर्मा को मतलब बदतमीजी के साथ इधर उधर भगा रहा है। वहीं जीटी में तो खैर इसकी गिल की चल रही है, बट सीएसके में ऋतुराज सिर्फ नाम का कप्तान है, असली पावर तो अभी भी थाला धोनी के ही हाथ में है। एनीवेज, तो कल ये जीटी टॉस जीत करके ब्लंडर करती है भाई साहब, वो फील्डिंग करने का फैसला कर लेते हैं और उसके बाद जब चेन्नई के बल्लेबाज आते हैं तो RachinRavindra धागा खोल देता, मात्र 20 गेंदें खेलता है और 40 समथिंग कितने, आई थिंक 45 या 46 ऐसे रन मारे थे, ताबड़तोड़ हिटिंग। इधर रचिन आउट होता है, जीटी वाले सोचते हैं कि आहा चलो राहत की सांस मिलेगी, लेकिन नहीं, तभी आ जाता है शिवम दुबे नाम का तूफान और भाई साहब परखच्चे उड़ा कर रख दिए जीटी के सारे बॉलर्स के। और जीटी के बॉलर्स के आप ये देखें हाल की डिंडा अकेडमी का जो उमेश यादव है उसे उसके कोटे के पूरे ओवर्स ही नहीं मिले भाई, जो आया सबको पेल दिया शिवम दुबे ने, 50 मारी उसने। ऋतुराज गायकवाड़ वो 36 गेंदों में 46 टुक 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 खेल के गया। और बहती गंगा में वो नया लड़का समीर रिजवी, उसने भी आते से ही हाथ धो लिए और समीर रिजवी को बैटिंग के लिए भेजने का पूरा क्रेडिट भी थाला धोनी को ही जा रहा है। कल से वीडियो वायरल हो रहे हैं कि ऋतुराज जो है वो धोनी से पूछ रहा है कि किसको भेजूं, धोनी ने कहा कि चल मैं नहीं जाता हूँ, मैंने तो कैमरे में बस एक्टिंग कर ली जाने की, रिजवी को भेज दो। रिजवी ने डिसअपॉइंट नहीं करा, जहां पर <laughs> लंगर खोला था रन्स का उसने भी रन्स बटोर लिए और जीटी के जो बॉलर्स थे सबके मतलब छक्के छुड़ा दिया। अब सीएसके ने बना लिए 206 रन और 200 से ऊपर का टारगेट आपको अगर हासिल करना है तो आपको एक ताबड़तोड़ शुरुआत तो करनी पड़ेगी, लेकिन नहीं भाई गुल्लू बॉय जो है वो तो अपना फॉर्म अहमदाबाद में छोड़ के आ गया। और रिद्धिमान शाह तो क्या भाई मतलब चला तो चांद तक नहीं तो शाम तक भी नहीं चलता है, और तो और इनके पास कोई खास हिटर वगैरह है नहीं। तेवतिया जो है वो कभी कभार मतलब once in a life time जो उसने परफॉर्मेंस पहले दिए हैं वो once in a life time वाले होते हैं, वो हर मैच में तो रिपीट हो नहीं पाते हैं। तो कल जीटी के पास मतलब कुछ था ही नहीं भाई साहब टक्कर देने के लिए, कतई बोरिंग और कतई वन साइडेड मुकाबला हो गया था। चेन्नई का ही लड़का साई सुदर्शन, उसने सबसे ज़्यादा रन बनाए वो टुक टुक वाले अंदाज में 37 समथिंग। ना उमरज़ई चला, ना मिलर चला, ना राशे चला, ना गिल चला, कोई भी नहीं चला भाई साहब। ये सब अगले मैच में चलेंगे अहमदाबाद में, क्योंकि इन सब की जो पावर है, इनकी शक्तियाँ जो हैं, ये वहीं पर <laughs> रह गई है। तो कल चेन्नई ज़बरदस्त अंदाज में जीत करके पॉइंट्स टेबल में नंबर वन पर पहुंच चुकी है और जीटी जो कि कल तक नंबर तीन पर थी वो पहुंच चुकी है नंबर छः पर। ये पहुंचे छः पर और आरसीबी बैठे बैठे नंबर छः से नंबर पाँच पर आ गई है। खैर आज जो मुकाबला है इस आईपीएल का वो है एमआई वर्सेस एसआरएच। एसआरएच इस सीजन का अपना पहला घरेलू मैच खेलने वाली है। अगर पिछले चार पांच मैचेस की बात करें तो एमआई को एक तरफा एज मिली हुई है, मतलब कोई टक्कर ही नहीं थी एसआरएच में। अब कप्तान बदला है, ये एसआरएच का पैट कमिंस आया है, लेकिन अब देखिए Pat Cummins, Mitchell Starc, Glenn Maxwell, Australia के जो खिलाड़ी हैं वो इतना फायर दिखा नहीं रहे हैं। मुझे लग रहा है कि पेड पिकनिक मनाने आए हैं। उन्हें भी पता है कि भाई साहब आईपीएल तो क्या भाई एक तरह का सर्कस टाइप का है, पैसा बटोर लो, अपनी एनर्जी, पैशन, डेडिकेशन जो है वो ICC events, because world cup भी तो आ रहा है, तो वो लोग सिर्फ यहाँ पर टाइम पास कर रहे हैं, ऐसा मुझे लग रहा है। आपको क्या लग रहा है आप भी बताइएगा comment करके, क्योंकि मैक्सवेल फ्लॉप रहा है, पैट कमिंस मुझे लग नहीं रहा कि आज भी कुछ खास कर पाएगा। वहीं मुंबई की टीम जिसमें अब कप्तान है हार्दिक पांड्या, तो रोहित शर्मा अब फ्रीली खेल सकता है और कहीं ना कहीं रोहित शर्मा के मन में एक बात और होगी कि यार ये पैट कमिंस ही था जो कि वर्ल्ड कप में ऑस्ट्रेलिया का कप्तान था, चलो आज इससे बदला लेंगे। तो कहीं ना कहीं एक स्टेटमेंट, एक पॉइंट प्रूव करने की कोशिश रोहित शर्मा ज़रूर कर सकता है। हालांकि ये मुकाबला है एसआरएच का इस सीज़न का पहला होम मैच, घरेलू मैच, बट डिस्पाइट नोइंग कि इस सीज़न में होम टीम्स को एडवांटेज मिल रहा है, बट uh, मैं फिर भी यहाँ पर एसआरएच की हार का ही प्रेडिक्शन कर रहा हूँ। मुझे लग रहा है कि एमआई जो है वो ऑन ग्राउंड ऑन पेपर काफ़ी बैलेंस्ड और काफ़ी स्ट्रॉन्ग टीम है कंपेयर टू एसआरएच, क्योंकि एसआरएच में यार ना टॉप ऑर्डर में कोई ढंग के बैट्समैन है। बॉलिंग में भी देखें तो पिछली बार के के आर दो सौ मार गई थी, रसेल चल गया था इनके अगेंस्ट, और हालांकि वो तो कलासन नाम का जो तूफान था उसने थोड़ी उम्मीदें जगा दी थी एसआरएच के लिए। अदरवाइज एसआरएच में इतने कोई खास खिलाड़ी मेरे को लगते हैं नहीं। मराक्रम अपना पराक्रम दिखा नहीं रहा है, उसे कैप्टनसी से भी हटा दिया है। अब देखते हैं कि आज घरेलू मैच में वो कितना दम दिखाते हैं, कितना नहीं दिखाते हैं। बाकी जो मेरा प्रेडिक्शन है आज के मैच के बारे में, एसआरएच का होम ग्राउंड होने के बावजूद एसआरएच की हार का मैं प्रेडिक्शन कर रहा हूं। और एमआई की टीम जो कि पिछला मुकाबला जीटी से हार करके आ रहे हैं, यहां पर एक कमबैक करने का और एक स्टेटमेंट और एक पॉइंट प्रूव करने का पूरा पूरा वो प्रयत्न करेंगे। आपको क्या लगता है आप भी comment करके बताइएगा। फिलहाल आपने समय निकाला, वीडियो देखा, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much.